Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? तो अब ये है संडे का वीडियो। मैं वैशाली से घूम के आई थी चौमुखी महादेव जी के पास से। तो उसके बाद मेरी बड़ी वाली नंद आई हुई थी, नंदोसी आए हुए थे मेरे राहुल जी को देखने के लिए, क्योंकि उनका जब ऑपरेशन हुआ था तो उनसे दीदी नहीं मिली थी, तो उसी में आई थी। और कल हम लोग को निकल भी जाना है मंडे के दिन। सो यहाँ पे देख सकते हैं, थोड़ा बहुत मैंने थोड़ा सा क्लिप ना शेयर कर ली कि अच्छा लगता है ना, मेमोरीज़ हो जाता है हमारे पास कि मतलब अच्छा लगता है। तो बस यहाँ पे दीदी और जीजू आए हुए हैं, तो मैं उनको बोल रही थी कि आपका वीडियो ले रही हूँ मैं, ओरिजिनल वॉइस रख दूँगी, इसीलिए हंस रही थी। यहाँ पे नाश्ता दीदी लोग के लिए मंगाए हैं, तो अभी यहाँ पे नाश्ता करवा देते हैं। फिर खाना वाना बनाने लगी ना मैं, तो उसके बाद ना मैं वीडियो शूट नहीं कर पाई, क्योंकि देखिए कोई आपके घर में गेस्ट आता है ना, तो मैं ना मतलब उतना अररिया में तो वो भी मुझे याद रहता है, शूट कर लेती हूँ, लेकिन यहाँ पे क्या होता है ना, मैं सबके साथ मिलजुल के हंसने बोलने लगती हूँ ना, तो फिर मुझे भूल ही जाती हूँ कि मुझे वीडियो भी शूट करना है। तो पहले यहाँ पे दीदी और जिया जी को नाश्ता दे देती हूँ। ये मेरी बड़ी वाली ननद है, सबसे बड़ी ननद है मेरी, और नंदोसी है ये मेरे, और बहुत अच्छा लगता है जब कोई भी आपके घर में आता है तो, है कि नहीं। सो हम लोग वैशाली से आए हुए थे चौमुखी महादेव जी के पास, तो बहुत ही ज़्यादा मैं थक चुकी थी, हद से ज़्यादा थकी हुई थी, बट दीदी लोग आई तो एनर्जी आ गया और बहुत मज़ा आया। उसके बाद मैं आपको बताऊं कि कौन आया। उसके बाद मेरा छोटा वाला भाई आया। <coughs> तो मैं ना वॉशरूम में थी, तो बाबू जाके बोला कि मम्मी मम्मी मामा आ गया है। तो यहाँ पे ये मेरा छोटा वाला भाई है, आप लोग जानते होंगे, बहुत सारे ब्लॉगिंग्स में देखे हैं, दार्जिलिंग वाले ब्लॉगिंग्स में देखे हुए हैं। तो वो भी राहुल जी से मिलने ही आया था, उनको देखने ही आया था, क्योंकि ऑपरेशन के टाइम पे कोई भी मेरे मायके से नहीं आया था। तो वही बस हम लोग जाने वाले थे, तो उससे पहले शुभम आया था। छोटे वाले भाई का नाम शुभम है। तो ये बहुत रात में आया था, लगभग सात बजे रात में आया था, और बस अभी जा रहा है। और मम्मी यहाँ पे बाय बाय <laughs> शुभम को बाहर तक छोड़ने के लिए आई हुई है। तो वो उसकी स्कूटी है, तो वही रात के आठ साढ़े आठ बज रहा था। मैं बोली रुक जाओ, उसने वो बोला कि नहीं कुछ काम है उसको, तो वो चला जाएगा, तो वो चला गया। और उसके बाद मैं आ चुकी हूँ किचन में खाना बनाने के लिए, मतलब सबको डिनर सर्व करने के लिए। यहाँ पे तो कचौड़ी तलने के लिए मैं तेल डाल रही थी, कचौड़ी तल लेती हूँ राहुल जी के लिए। राहुल जी को कचौड़ी खाने का मन कर रहा था, तो मैंने कहा चलो कचौड़ी बना लेती हूँ। और बस मम्मी यहाँ पर आ चुकी है, और <laughs> मम्मी बोली थी लाओ हम बना देते हैं। हम बोले नहीं मम्मी, हम गर्मा गर्म छान रहे हैं, आप भी खा लीजिए और उनको भी दे देते हैं, सब आदमी हम लोग खाना है ना खा लेते हैं। सो आ, उसके बाद पता है मैं बहुत ज़्यादा ब्लॉगिंग्स नहीं कर पाई, थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा क्लिप्स ले लिया आप लोगों के साथ ना शेयर करने के लिए, क्योंकि देखिए यही सब होता है ना लाइफ में, मेमोरीज़ हमारे पास हो जाता है। मैं तो खास करके वीडियो पे व्यूज़ आए या ना आए, लेकिन मैं वीडियो बना लेती हूँ, क्योंकि ये हमारे पास ना मेमोरी हो जाता है, ये मेमोरी हमसे कोई नहीं ले सकता है, है कि नहीं। तो बस लाइफ यही है, लाइफ में उतार चढ़ाव तो आते ही रहते हैं। और लोगों का क्या है, लोगों तो आज कुछ कल कुछ परसों कुछ बोलते हैं। वैसे भी मेरे सास ससुर को पता है, मैं आप लोगों को एक बात बताऊँ, मेरे सास ससुर को भड़काने वाले लोग बहुत ज़्यादा होते हैं मेरे और मेरे हस्बैंड के ख़िलाफ़। मेरे सास ससुर को बहुत लोग, कोई बाहर के लोग नहीं भड़काते, घर के ही लोग भड़काते हैं, बाहर के लोग नहीं भड़काते हैं। लेकिन उससे मुझे कोई भी मतलब नहीं रहता है, मैं उतना मैटर नहीं रखती हूँ। मुझे यही है कि अगर मम्मी पापा लोग ठीक है, मेरे सास ससुर लोग ठीक है, तो फिर आ, कोई कुछ भी बोल दे उससे क्या फ़र्क पड़ता है कि नहीं। लेकिन अगर मम्मी पापा ही उनका बात सुनने लगेंगे तो फिर फ़र्क तो पड़ेगा ही ना। तो चलिए कोई बात नहीं है, सबकी अपनी अपनी लाइफ है। एनीवे तो बस यहाँ पे ना रात का टाइम हो गया था, सबको खाना वाना खिला के, और यहाँ पे मैं अपना बेड ना झाड़ रही थी। बाबू का गाड़ी देख सकते हो, वैसी गाड़ी है। और इसके बाद मैं आप लोगों के साथ सीधे मॉर्निंग में मिलूँगी। मॉर्निंग में मुझे राहुल जी को डॉक्टर के पास लेके जाना है, तो ये संडे का क्लिप था जो भी है। अब मैं आपको मंडे को मॉर्निंग में मिलूँगी, काम करते करते मैंने वीडियो शूट किया था। तो यहाँ पे रात के टाइम तो एक बार बेड झाड़ लेते हैं, क्योंकि ना लाइट पे ना कीड़ा छोटा छोटा सा ना काला काला ना कीड़ा आ जाता है। तो यहाँ पे नेक्स्ट मॉर्निंग है, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। तो यहाँ पे नेक्स्ट मॉर्निंग है, तो बस यहाँ पे मैं झाड़ू लगा रही थी रूम में, पोछा लगा लूँगी। और बाबू को खिलौने कहीं इधर कहीं उधर कुछ ना कुछ ना गिरा ही हुआ रहता है, देख सकते हैं। और अभी मैं रेडी होंगी और हॉस्पिटल लेके जाऊंगी हस्बैंड को। उनका टाका जो चार टाका बचा हुआ है वो चार टाका उनका कट जाएगा और इसके बाद हम लोग निकल जाएंगे अररिया। जी हाँ, आज हम लोग अररिया के लिए निकल जाएंगे। तो बहुत ही खुश थी मैं कि चलो आज हम लोग वहाँ पे चले जाएंगे, क्योंकि आप लोग को जैसा मैं बताई कि हम लोग का पूरा मतलब कि काम जो है ना बहुत ज़्यादा रुका हुआ है। और देखिए बैठे बैठे तो कोई करोड़पति तो हम लोग है नहीं कि बैठे बैठे हमारा लाइफ चल जाएगा, है कि नहीं। हम लोग तो कमाने खाने वाले आदमी हैं, तो बैठे बैठे तो चलने वाला है नहीं, या किसी के ऊपर भरोसे तो नहीं है कि कोई दूसरा हमें खिला देगा। जो भी है हम लोग अपने भरोसे ही हैं। तो यहाँ पे मैं भी आ गई थी, राहुल जी भी थे, तो सबका काम बंद हो रखा था। तो बस अभी जब अररिया जाएंगे तो लगता है ना कि थोड़ा शांति, हाँ शांति है, क्योंकि काम जब चलते रहता है तो लाइफ में शांति रहता है ना। कोई यहाँ बैठे हैं तो फिर खर्चा ही हो रहा है, खर्चा ही हो रहा है। और आजकल तो इतना ज़्यादा महंगाई है, हद से ज़्यादा महंगाई का तो कुछ कहना ही नहीं है, बहुत ज़्यादा हर कुछ महंगा हो चुका है। सो, आप लोगों को मेरा vlog कैसा लग रहा है तो प्लीज़ जो लोग नए देख रहे हैं ना तो चैनल को ना सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियोस को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड फैमिली के साथ मेरी वीडियो को शेयर भी ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा। तो ये तो बस यहाँ पे रूम में भी पोछा लगा लूँगी, क्योंकि बिना पोछा का ना रूम बहुत अजीब सा लगता है, बहुत ज़्यादा अजीब सा। और कितना लंबा वीडियो करती तो छोटा छोटा बस रूम रूम का दिखा रही हूँ, क्योंकि जितना रूम में रूम है ना इतना दिखाऊंगी ना तो लगेगा कि इतना टाइम हो गया, इसी वजह से बस अपने ही रूम का दिखा रही हूँ। और मैं तो बिना मतलब कि रूम में तो पोछा लगना ही चाहिए ना, ऐसा नहीं। और मुझे वो घर धोने वाला सिस्टम ना मुझे नहीं अच्छा लगता कि घर धो दिए पोछ दिए, उससे क्या होता है ना आपका प्लास्टर भी जो है ना वो भी अच्छे से नहीं बराबर होता है। तो बस यही सब काम वाम करने के बाद मैं रेडी होके निकल जाऊंगी हॉस्पिटल। राहुल जी को थोड़ा सा मन में डर लग रहा था क्योंकि वो बोल रहे थे कि टाँका कटने के टाइम ना बहुत ज़्यादा दर्द होता है उनको, बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है, तो इस वजह से थोड़ा सा वो नर्वस थे। पर देखिए जो करना है वो तो करना ही है, क्या कर सकते हैं। इसीलिए मैं सभी लोगों से यही कहना चाहती हूँ कि अगर कोई छोटा सा बीमारी स्टार्ट हो रहा है ना, आप उसी टाइम डॉक्टर से दिखा लें तो शायद वो बीमारी बड़ा ना हो। लेकिन बड़ा होने पर ना बहुत ज़्यादा कष्ट होता है, आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। अभी जो हो रहा है मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी राहुल जी को क्या हुआ है नहीं हुआ। मुझे बहुत सारे कमेंट्स आए हैं कि आप प्लीज़ शेयर कीजिए कि आपके हस्बैंड का किस चीज़ का ऑपरेशन हुआ और क्या प्रॉब्लम उनको हुआ था। तो मैं आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। मैं नहीं चाहती जो काम मेरे हस्बैंड के साथ हुआ वो आप लोग के साथ हो। तो यहाँ पे मैं हॉस्पिटल जाने के लिए निकल गई थी। तो यहाँ पे राहुल जी बोले कि बरहम बाबा हैं हम लोगों के, तो उन वहाँ पे चल के दर्शन कर लेते हैं, ससुराल में ही है बरहम बाबा जी का मंदिर। तो चलो दर्शन पहले कर लेते हैं। और मैं बहुत दिन हो गया था, मैं भी दर्शन नहीं की थी बरहम बाबा का। तो बस यहाँ पे मैं आ गई थी बरहम बाबा का दर्शन करने के लिए और आप लोग भी दर्शन कर लीजिए। और आप लोग के मन में जो भी मन्नत है ना मांग लीजिए, यहाँ सारे मन्नत ना बहुत ही मतलब पूरा होता है। और यहाँ मतलब मेरे ससुराल से दूर नहीं है, एक दो मिनट ही लगता है, लेकिन हम लोग घूम के आए ना, रोड से घूम के आए गाड़ी से, तो इस वजह से थोड़ा सा तीन चार मिनट लग जाता है। तो बस यहाँ पे मैं राहुल जी को टीका लगा रही थी। और मैं बहुत दिन के बाद बरहम बाबा का दर्शन की थी, बहुत ज़्यादा दिन हो गया होगा मुझे दर्शन किए हुए। मुझे तो लगता है कि मैं बाबू के मुंडन के टाइम पे आई थी यहाँ पर, उसके बाद मैं नहीं आई थी। तो यहाँ पे देख सकते हैं बस दर्शन यही कर रही हूँ और बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे आप बैठिएगा ना, मन करेगा थोड़ा देर ना बैठे रहे, बहुत शांति फील होता है, बहुत ज़्यादा मन में बहुत ज़्यादा शांति होता है। सो बस यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैं ना फिर ना गेट को ना लॉक कर दे रही हूँ, क्योंकि मैं आई थी तो गेट ना लॉक था इस तरीके से, तो मैंने अभी गेट को लॉक कर दिया। बहुत अच्छे से डेकोरेशन सजाया हुआ, बहुत ही अच्छा लग रहा था। उसके बाद हम लोग जा चुक जा रहे हैं हॉस्पिटल। तो फाइनली मुजफ्फ़रपुर पहुंच चुके हैं। आप लोग का एक और सवाल था कि आप ऑपरेशन कहाँ करवाई हैं, तो मैं मुजफ्फ़रपुर में ऑपरेशन करवाई हूँ, मेरे घर से नज़दीक है और जो इस डॉक्टर से करवाई हूँ वो उस चीज़ में स्पेशलिस्ट थे, तो इस वजह से मैं मुजफ्फ़रपुर में ही ऑपरेशन करवाई हूँ। और मैं आपको राहुल जी से मिलवाती हूँ, देख सकते हैं बहुत कंफ्यूज हो रहा है, बट मैं उनके फेस को देख के स्माइल कर रही थी, क्योंकि देखिए मुझे मुझे भी बहुत टेंशन था, लेकिन अगर मैं अपना टेंशन उनके सामने अगर दिखाऊँगी तो वो भी बहुत ज़्यादा नर्वस हो जाएंगे ना, इस वजह से। और उनके दर्द को मैं फ़ील कर सकती हूँ, मुझे दर्द नहीं होता बट उनका दर्द, लेकिन मुझे मैं फ़ील करती हूँ ना, मुझे बहुत बुरा लगता है। उसके बाद मैं घर पहुँच गई थी। तो ये मेरी सेकंड नंबर वाली ननद है, इनको पता था कि मुझे आज चले जाना है तो ये आई थी मिलने के लिए, क्योंकि इनका भी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब था, जिस वजह से ये नहीं आ पाई थी हमसे मिलने के लिए। तो ये आज आई हैं, पूरे चिप्स मिठाई लेके आई है। मैं आपको दिखाएंगी दिखाऊंगी ब्लॉगिंग में अररिया पहुंच के कि इन्होंने बहुत अच्छा सा आलू का चिप्स, बहुत सारा आलू का चिप्स बना के मेरे लिए लेके आई थी। तो मतलब मेरे लिए, अपने भाई के लिए लेके आई थी। तो आ, मैं आपको दिखाऊंगी, बहुत टेस्टी चिप्स बनाई थी दीदी।
तो बस यहाँ पे मैं दीदी को बोल रही थी कि मतलब आप ऐसे टाइम में आई हैं कि आज मुझे जाना है। वो बोल रही थी इसीलिए तो आए हैं कि आज आपको जाना है। तो देखिए मैं आपको एक ब्लॉग में कितने लोगों से मैं मिला। तो आप लोग कैसे हैं मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप सीधे मैं आप लोग से अररिया में ही मिलूँगी क्योंकि इसके बाद मैंने कोई वीडियो शूट नहीं किया है। अगर वीडियो थोड़ा सा ही पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए पहुँचते हैं अररिया और फिर आप लोग से मिलते हैं नेक्स्ट डे।
गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सभी? तो कल रात में मैं अररिया फाइनली पहुंच गई हूँ और आज दिन है मंगलवार। कल मैं मंडे के दिन मैं पहुंची हूँ यहाँ पर। सो, मैं सोची ब्लॉग को एंड कर देती हूँ आप लोग से बातें करके। और रास्ते का मैंने कुछ भी शूट नहीं किया था क्योंकि मन नहीं कर रहा था शूट करने का, तबीयत थोड़ा सही नहीं लग रहा था। कल बहुत ज़्यादा थकावट हो गया था, सुबह से घर से निकलना हो गया था। बट हाँ, फाइनली मैं पहुँच चुकी हूँ। अठारह दिन के बाद आए हैं और <coughs> राहुल जी का <coughs> अभी तबीयत ठीक है, ऐसा कोई उनको प्रॉब्लम भी नहीं है। लेकिन देखिए जो घाव है वो अभी बहुत टाइम लगेगा भरने में, उनको थोड़ा सा अपना केयर करना पड़ेगा। मैं तो उनका केयर करूँगी बट उनको भी करना पड़ेगा। सो, अभी मैं सुबह सुबह रंजना को कॉल करती हूँ कि आप आ जाइए। देख सकती है पूरा गंदा, बहुत ज़्यादा घर गंदा है। ये देखिए ये बालकनी बहुत ही ज़्यादा गंदा है, इतने दिन नहीं थे तो गंदा तो होना ही है। देखिए कितना गंदा है बालकनी, देख रहे हैं। तो घर वर भी है तो क्लीन नहीं है, बहुत ज़्यादा गंदा है। यहाँ दिखाती हूँ मैं, ये देखिए। तो अभी रंजना को बोल दी हूँ आने के लिए, तो आ रही है रंजना, तो अपना वो काम स्टार्ट कर देगी। तब तक मैं जा रही हूँ राहुल जी के लिए कुछ जूस वूस बनाती हूँ और फिर आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट vlog में। तब तक के लिए bye bye guys, love you, take care. बस आप लोग को यही अपडेट देना चाहती थी कि आ, मैं पहुँच गई हूँ अच्छे से, सब कुछ ठीक है लाइफ में भी। सो, अभी पहले घर साफ़ हो जाए तो और भी अच्छा लगे। मैं आपको दिखाती हूँ बैक कैमरे। ये देखिए ये वाइट टाइल्स रहना होने का यही प्रॉब्लम है। वॉशिंग मशीन पे देख सकते हैं कितना ज़्यादा धूल जमा हुआ है और वाइट टाइल्स होता है ना तो ऐसे ही हो जाता है। ये देखिए कैसे गंदा पड़ा हुआ है ना, ये देखिए। ये अपना काम वो शुरू कर देगी, सब कुछ क्लीन अप हो जाएगा तो अच्छा लगेगा। जो सामान सब लाए हुए हैं वो सामान सबको सेट कर देंगे तो ठीक लगेगा, घर भरा भरा सा लगता है। तो bye bye guys, love you, take care. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys, love you, take care. Till then comment, subscribe to my channel youtuber Antra guys, bye bye.